हेलो फ्रेंड्स तो आज हम ड्राइंग करेंगे अपना Guitar पेंटिंग के लिए। तो देखो, आपको क्या करना है, ये मेरा ए फोर शीट है। इसके लिए मैंने उसके बाद क्या किया है, ये देखो वन सेंटीमीटर का मैंने चारों तरफ़ बॉर्डर दिया। ओके, उसके बाद नीचे से ये देखो, नीचे से कितना स्पेस लिया है, सिक्स एंड हाफ़ सेंटीमीटर, और ये मैंने लाइन बना दिया। ओके, उसके बाद इस साइड से अपन लेंगे, ये जो हमारा राइट साइड है, यहाँ से भी ये डिस्टेंस लिया, देखो सिक्स एंड हाफ़ सेंटीमीटर, और ये अब यहाँ पे एक लाइन बना दी। ठीक है, आ, पहले चारों तरफ वन सेंटीमीटर का बॉर्डर जो मेरे मेजरमेंट्स हैं ड्राइंग के, उसके बाद नीचे से सिक्स एंड हाफ सेंटीमीटर और साइड से फिर सिक्स एंड हाफ सेंटीमीटर और एक ये, ठीक है। तो ये यहाँ क्या होगा, हमारा Guitar ड्रॉ होगा। अब इसको आपने क्या करना है, देखो हाफ सेंटीमीटर आप ले लो और ठीक है, सब पेंसिल से ड्रॉ करना है पहले, हो गया आपका। अब हमको क्या करना है, देखो आप नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। देखो आप, अब मैंने क्या किया, यहाँ से लेके यहाँ ये फाइव एंड हाफ सेंटीमीटर है, ठीक है, मैंने इसको मार्क कर दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऐसे Guitar ड्रॉ करेंगे। Guitar कैसे ड्रॉ करोगे आप, एक तो बहुत इजी क्या तरीका है कि आपने एक पहले एक छोटा सर्कल ड्रॉ कर दिया, ओके, जैसे अपन स्नोमैन का करते हैं, और फिर ये आपने नीचे ओ ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब आप क्या करोगे, ये देखो यहाँ से लिया, हो गया स्नोमैन, ये ऊपर सर्कल है, नीचे ओ है, बट ओ नीचे से फ्लैट है। अब आपने क्या करना है, इसको ऐसे लिया और ये यहाँ पे ऐसे शेप आ गया ये, है ना, ओके। ऐसे ही आपने यहाँ पे लिया, बट ये अब अंदर नहीं जाएगा, यहाँ से कर्व होके ये ऐसे आ गया, ठीक है। अब आप क्या करोगे, ये जो सेंटर है, ये देखो, ये जो सेंटर पार्ट है, ये हम इरेज कर देंगे। ये देखो थोड़ा सा शेप आ गया आपके Guitar का। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे हमको वो सर्कल ड्रॉ करना है। Guitar के अंदर एक छोटा सा सर्कल भी आता है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ये यहाँ से लिया नाइन एंड हाफ, अपन थोड़ा सा यहाँ ले लेते हैं, आप टेन एंड हाफ पे लो, ठीक है, और ये यहाँ पे ऐसे एक सर्कल ड्रॉ हो जाएगा, ओके।
आ गया। इवन थोड़ा छोटा भी ले सकते हैं आप, यहाँ लो आप, थोड़ा सा नीचे लो। थर्टीन पे लो आप, थर्टीन पे सर्कल ड्रॉ करो, ठीक है। ये हम इरेज करते हैं। ये देखो, हो गया। देखो मेरी जो ड्राइंग है इसमें ये थोड़ा ऊपर है, हम्म, आप देख लो आपकी ड्राइंग के साइज़ के हिसाब से देखना। ये Guitar थोड़ा लंबा है, वो छोटा है, ठीक है। मैंने यहाँ थर्टीन पे लिया, ये मेजरमेंट इतना हो गया। अब आप क्या करोगे, ये देखो ये यहाँ से अपन ने लिया ऐसे ऐसे लाते हुए थोड़ा सा, ठीक है, इसको ये हमने डबल किया क्योंकि Guitar का भी एक मोटा होता है वो आ गया। अब क्या करोगे, यहाँ पे हमने एक लाइन लगा दिया क्योंकि स्ट्रिंग्स आएंगे, ठीक है। हो गया एक Guitar. अब अपने को लेना है नेक्स्ट। अब क्या करना है आपको, थोड़ा सा यहाँ पे ऐसे, ये देखो ये स्पेस दिख रहा है आपको। अब आपको यहाँ से ऐसे करके एक स्लांटिंग लाइन ड्रॉ करना है, ऐसे करके, ठीक है। ये इस सेंटर लाइन से कितनी दूर पे जा रही है, ये देखो फाइव सेंटीमीटर दूर पे पॉइंट लगाया मैंने। और ये जो सेंटर लाइन थी इससे तो बहुत ही कम, हाफ सेंटीमीटर मान लो, ठीक है। ये आ गया स्टैंडिंग लाइन। अब इसको देखो थोड़ा सा आप इसको ऐसे कर लेना, ठीक है, हो गया ये। देखो अब आप, अब आइए स्लांटिंग लाइन। तो ये था बड़ा Guitar. अब यहाँ पे हमको रखना है वायलिन। तो अब आप क्या करोगे, जहाँ पे ये सर्कल आता है ना अपना, ये मैं आपको स्पेस मेजर करके दे देती हूँ कितना नीचे, फोर ले लो आप। यहाँ से आप स्टार्ट करोगे ना, फाइव ले लो, फाइव पे हमने लाइन बनाया, ठीक है। इसको ऐसे रखा। अगेन आपको क्या करना है, इस बार आपको वायलिन ड्रॉ करना है। ये देखो वायलिन ऐसे है, है ना, Guitar अलग था। अब ये इसी के सामने ऐसे ये फिर से एक लाइन ड्रॉ कर दी, हो गया। अब आपको क्या करना है, देखो ऐसे करके आप ऐसे ले आओ, ओके, कैसी शेप आएगी आपकी? देखो मैं आपको रफ में दिखा देती हूँ। ये आपकी लाइन है, ये आपकी लाइन है ना। तो ये क्या होता है ना, ऊपर से छोटा होता है, तो आपको रफ में क्या करना है, ऐसे करके ऐसी शेप देनी है। ओके, अब इसको क्या करेंगे अपन, ये ऐसे लाए और ये यहाँ पे ऐसे कट दे के और ये ऐसे ये यहाँ पे लाएंगे, ऐसे कट दे के ऐसे, ठीक है। तो ये देखो, अब इसके ऊपर मैंने वो शेप बनाया, ये जो मैंने आपको शेप दिखाया था, ठीक है। अब इसमें जो डिटेलिंग देनी है मैं आपको सीधा पेन से दिखाती हूँ। ये देखो, ये मेरा लाइन, ये यहाँ पे लाए, इसको ऐसे अंदर कर्व किया एंड ये यहाँ आ गया। ओके, ऐसे ये यहाँ से लाए, इसको ये यहाँ पे अंदर कर्व दिया और ये यहाँ आ गया, ठीक है, बन गया। और ये वाला जो था, ये देखो, ये ऐसे आ जाएगा। ओके, अब आपने क्या करना है, ये जो जगह दिख रही है आपको, इसको हमने क्या किया था, इसके लिए हमने ऐसे बाहर से शेप दे दिया ना। इसके लिए अपन क्या करेंगे, ये देखो, ये अंदर से लाओगे थोड़ा सा ऐसे लेके, ठीक है, और ये यहाँ मर्ज हो जाएगा। ओके, ठीक है, ये नीचे आ गया, ये ऐसे, ये आपका इसका ये जो सर्कल होता है, ये यहाँ पे सर्कल, ये इसका रॉड। ओके, अब इसका यहाँ पे क्या करोगे आप, ये देखो ऐसे ये वी शेप आएगा, हाँ ठीक, ऐसे ये यहाँ पे लेंगे अपन और ये गया ऊपर। ओके, अब देखो, अब हमको क्या करना है, यहाँ पे आप बुक्स भी दे सकते हो, आप कैंडल स्टैंड भी दे सकते हो। आपके पास स्पेस है आप बुक्स बनाओ, आपके पास स्पेस नहीं है आप सिंपल कैंडल स्टैंड बना लो। मैं आपको दोनों बता रही हूँ, ठीक है। बुक के लिए आप क्या करोगे, हो गया। अब ये देखो वन टू थ्री, मैंने थ्री बुक्स डालने इसलिए मैंने ये ऐसे थ्री कर्व्स लिए। आपको फोर बुक्स डालने होंगे, आप फोर लेना। ओके, और ये लाइन आ गई और ये अब यहाँ से ऐसे जा रही है। ठीक है, आपको ऐसा नहीं बनता है, आपको प्रॉब्लम आता है, आप क्या करोगे, ये आपका Guitar है, आप यहाँ पे ही रख दोगे, ये वन टू, ये थ्री, वन टू, पीछे हो जाएगा ये। ठीक है, तो ये भी आपका बुक्स का पाइल बन जाएगा। ऐसे भी आप कर सकते हो। अब नेक्स्ट क्या करना है अपने को, ये कैंडल होल्डर लगाना है। कैंडल होल्डर के लिए अब आप क्या करोगे, ये लाइन आ गई, ये वन टू, ओके, और ये यहाँ पे इसका फ्लेम आ जाएगा। हो गया। ठीक है, अब ये जो मैं आपको कह रही थी, ये पेंसिल से ड्रॉ आपको क्यों करना है, मेरे को पेन से किया कि आप लोग को विजिबल हो जाए। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो ये जो पार्ट है ना आपको, ठीक है, ये जो पार्ट आ रहा है ये यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे हमको इतना डिटेलिंग नहीं दिखाना। अब अपन को क्या करना होगा, यहाँ पे ये देखो आप, मैं आपको यहाँ दिखा देती हूँ पेंसिल के साथ में। ठीक है, ये ऐसे अपना Guitar का आ रहा है ना। अब ये जो पार्ट आ रहा है आपका, जिससे हमको सारा डिटेल छुप जाए, यहाँ पे आपको ऐसे करके एक ग्लास ड्रॉ करना है। ठीक है, हो गया। अब ये ग्लास कहाँ आएगा, देखो मेरे लिए आप, मैं आपको दूसरे कलर से ड्रॉ कर देती हूँ, आप लोग को विजिबल हो जाए, या मैं इसको फिल कर दूँगी। ये देखो, ये जो आप ये दो आ रहा है, हमने सिर्फ यहीं तक डबल आउटलाइन दिया ना इसको। अब आपने क्या करना है, ये यहाँ पे ऐसे करके एक ग्लास ड्रॉ कर लेना है। कहाँ ख़त्म होगा ये, लाइन से थोड़ा नीचे, और ये आ गया इसका स्टैंड। ठीक है, अगर आपके पास यहाँ स्पेस नहीं है, बुक्स नहीं बन रहे, आप यहाँ सिर्फ कैंडल स्टैंड बना दो। ठीक है, आप बुक्स यहाँ भी बना सकते हो ऐसे। ओके।
ओके और बुक्स नहीं बन रहे आपसे, आप छोड़ दो, आप सिर्फ कैंडल स्टैंड बना दो। अब इसके बाद आपको क्या करना है, जहाँ भी आपको मन है, ठीक है। अब हमको फ्लावर्स देने हैं, तो अब आप क्या करोगे, ऐसे सर्कल्स ड्रॉ करोगे, ठीक है, जितना आपको चाहिए रैंडमली। जैसे यहाँ पे मैंने फोर फाइव डाल दिया है ना। आप क्या करोगे, ये देखो जहाँ पे ये ओवरलैप होता है ना, हमको इसकी डिटेलिंग नहीं दिखाना। ये है मैंने फ्लावर दे दिया, ये एरिया है ना, यहाँ पे मैंने फ्लावर दे दिया, यहाँ हमने ग्लास दे दिया था। अब इस एरिया को भी नीट दिखाने के लिए, क्योंकि हमको उतना डिटेलिंग्स नहीं दिखाने, ये यहाँ पे फ्लावर्स दे दिए, ठीक है, हो गया। अब इन फ्लावर्स के साथ ही आपने क्या करना है, ये देखो, ये आप बाद में भी कर सकते हो, फ्लावर का आप पहले ड्रॉ करके रखोगे, ठीक है। तो ये देखो अब आपका ये ड्राइंग कंप्लीट हो गया। ये देखो कंप्लीट आपका ऐसे आता है। अब मैं आपको इसका प्री प्रिपरेशन भी सेंड करती हूँ, ओके। आप लोग इतना ड्रॉ करके रखो।